Hey everyone, welcome back to my channel. आज बनाएंगे कुछ स्पेशल जो है Street style matar kulcha, वो भी बहुत आसान तरीके से। ये जो कुलचा है वो बिना किसी मैदे के, मतलब 100% गेहूं के आटे से बनाएंगे और ये जो मटर है वो बिना किसी तेल और घी से बनाएंगे। तो अगर आप अपनी weight loss journey पे हैं, ये matar chaat आपके लिए परफेक्ट है। एक बार ट्राई करना तो बनता है। आइए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए सफ़ेद मटर, जिन्हें मैंने रात भर भिगो के रखा था। आप चाहें तो यहाँ सफ़ेद छोले भी ले सकते हैं। सबसे पहले आटा लगाएंगे क्योंकि उसे फर्मेंट होने में कम से कम डेढ़ से दो घंटे का टाइम लगेगा। इसके लिए पानी को गर्म कर लेंगे। यहाँ पे ये ल्यूक वार्म से थोड़ा सा ज़्यादा गर्म होना चाहिए। हम लेंगे वन बाय फोर्थ कप पानी, इसमें डालेंगे एक टीस्पून चीनी। इसे पानी में तब तक घोलना है जब तक ये अच्छे से मिक्स नहीं हो जाती है। इसके बाद फिर से पानी का टेम्परेचर चेक करेंगे। ये इतना गर्म होना चाहिए कि आप इसे सह सके, मतलब कि गुनगुना पानी होना चाहिए। इसमें डालेंगे एक टीस्पून yeast. इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 10 मिनट के लिए ढक कर रखेंगे जब तक ये एक्टिवेट नहीं हो जाती है। जब भी आप घर पे नान या कुलचा बनाएं और अगर आपके पास yeast है तो इसे ज़रूर ट्राई करें। इससे नान या कुलचा बहुत ही सॉफ्ट और अच्छे बनते हैं। मैंने यहाँ पे दो कप गेहूं का आटा लिया है। उसमें डालेंगे एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून पिसी हुई चीनी और दो टीस्पून मिल्क पाउडर। क्योंकि ये कुलचे हम गेहूं के आटे से बना रहे हैं, मिल्क पाउडर डालने से ये और भी अच्छे और सॉफ्ट बनेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे मैदा यूज़ कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो आधा मैदा और आधा आटा यूज़ कर सकते हैं। दस मिनट हो गए हैं, yeast हमारी एक्टिवेट हो गई है। ध्यान रखें पानी को गुनगुना ही लें, नहीं तो yeast एक्टिव नहीं होगी और ये फेंकना पड़ जाएगा और आपको सारा प्रोसेस फिर से करना पड़ेगा। इस एक्टिवेटेड yeast को मैंने आटे में डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसी बोल में थोड़ा सा और पानी लेकर हम सॉफ्ट सा आटा लगा लेंगे। आप चाहें तो यहाँ दूध का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। यहाँ मैंने लगभग एक कप पानी का यूज़ किया है। ये आटा इतना सॉफ्ट लगाना है कि जैसे आप नॉर्मल रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा सॉफ्ट होना चाहिए। यहाँ पहले मैंने फोक यानी कि कांटे की हेल्प से इसे मिक्स कर लिया है और अब हाथों से इसे अच्छे से गूंथ लूँगी। आप इस डो से पिज्ज़ा और गार्लिक ब्रेड भी बना सकते हैं। इसमें डालेंगे टू टीस्पून ऑफ घी। आप चाहें तो इसकी जगह बटर भी ऐड कर सकते हैं। और अब इसे इसी तरह तीन से चार मिनट के लिए स्ट्रेच करते हुए अच्छे से गूंथ लेंगे ताकि इसमें ग्लूटेन फॉर्म हो जाए, जिससे कि हमारे कुलचे सॉफ्ट और अच्छे बनेंगे। चाहे आप नान बनाएं, पिज्ज़ा बनाएं, गार्लिक ब्रेड बनाएं या फिर कुलचा बनाएं, यही प्रोसेस फॉलो करके आपको आटा लगाना है। इसे इस तरह से टक करते हुए गोल कर लेंगे और एक मिक्सिंग बोल में रख देंगे फर्मेंट करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे एक कांच का मिक्सिंग बोल लिया है, आप चाहें तो स्टील वाला भी यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर लगाएंगे थोड़ा सा घी या तेल, जिससे कि आटा ड्राई ना हो जाए। और अब इसे किसी गीले कपड़े से ढककर रख देंगे या फिर आपके पास अगर क्लिंग फिल्म है तो इस तरह से रैप कर कर गर्म जगह पे रख देंगे। चाहे तो इसे किचन शेल्फ पे ही रख दें या फिर कैसरोल या माइक्रोवेव में रख दें, जिससे कि ये फूल कर अच्छे से तैयार हो जाएगा।
अब हम मटर को बॉईल कर लेते हैं। इसे रगड़ा या पीले मटर बोलते हैं या कुछ लोग इसे छोले भी बोलते हैं। यहाँ मैंने एक कप मटर लिया है, जिन्हें मैंने रात भर भिगो के रखा था। जिस पानी में हमने इसे भिगोया था उसे निकाल देंगे और इसे प्रेशर कुकर में डाल देंगे। फिर इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच हल्दी, चुटकी भर बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा डालने से अच्छे से गल जाते हैं। तो अगर आपके छोले या राजमा अच्छे से नहीं पकते हैं, नेक्स्ट टाइम ये खाने वाला सोडा डालकर देखें। इन मटर को सात से आठ विसल्स के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे। और अब हम लेंगे 30 ग्राम इमली, जिसे सोक करना है और इसका पानी बनाना है जो हम मटर में डालेंगे, जिससे मटर तीखे और चटपटे बनेंगे। इसे उबलते हुए पानी में डालकर रख दें ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। आप चाहें तो इमली को रात भर भिगोकर भी रख सकते हैं। और अब हम लेंगे इक्वल क्वांटिटी में धनिया और पुदीना, जिसे हम इमली के पानी में डालकर खट्टा सा पानी बनाएंगे, जो मटर के टेस्ट को और भी बढ़ा देगा। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है इस matar chaat का। इस खट्टे और चटपटे पानी को आप भेलपूरी या फिर कोई भी और चाट में यूज़ कर सकते हैं। इसमें डालेंगे एक हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक। अगर आपके पास अदरक नहीं है तो उसे स्किप कर दें। इसे ब्लेंड करके स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। जो हमने इमली भिगो कर रखी थी उसके बीज निकाल कर छान लेंगे और इमली के पल्प को ब्लेंडर जार में डालकर एक बार फिर से पीस लेंगे। अगर ज़रूरत हो तो थोड़ा सा और पानी डालकर इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो ये हमारा पेस्ट बन गया है। इसे छान लेंगे, जिससे कि अगर इसमें कुछ नहीं पिसा होगा तो वो भी निकल जाएगा। ये हमारा तीखा चटपटा पानी बनकर तैयार है। चलिए अब कुलचे बना लेते हैं। दो घंटे हो गए हैं और हमारा आटा अच्छे से फर्मेंट होके फूल गया है। कभी-कभी इसमें तीन से चार घंटे का टाइम भी लग जाता है, क्योंकि हमने यहाँ पे गेहूं का आटा यूज़ किया है। साथ में जगह-जगह के मौसम और टेम्परेचर का भी फ़र्क होता है। तो ये देखिए, इसमें अच्छे से जाली बन गई है। अभी इसे एक बार हल्के हाथों से फिर से गूंथ लेंगे और इसके पेड़े बना लेंगे। ये जो मटर के कुलचे हैं बहुत ही पतले बनते हैं, ध्यान रखें इन्हें मोटा नहीं बनाना है। मैंने यहाँ पे सारे पेड़े इसी तरह बना लिए हैं और अब इन्हें ढककर रख देंगे। एक पेड़ा लेकर इसी तरह सारे कुलचे बना लेंगे। पहले इसे थोड़ा सा बेल कर सूखा आटा लगा लेंगे, जैसे कि कोई स्टफिंग कर रहे हो, और जिस तरह आप पराठे में स्टफिंग करते हैं ठीक उसी तरह इसे भी स्टफ करके फिर से पेड़ा बना लें। ऐसा करने से कुलचे फूले फूले बनेंगे। कुलचे को आप चाहें तो लंबा या फिर गोल बेल सकते हैं, बट अगर स्ट्रीट वाला फील चाहिए तो इसे इस तरह से लंबा बेल लें। तो आप देख सकते हैं मैंने इस कुलचे को ना ही बहुत ज़्यादा मोटा ना ही बहुत ज़्यादा पतला बेला है, बस मीडियम सा बेल कर तैयार किया है। इसे सेकने के लिए तवे को हल्का सा गर्म करेंगे, क्योंकि हम कुलचे को आधा सेक कर रखेंगे। इसे ज़्यादा पलटना नहीं है, बस दो से तीन बार ही पलटना है, जिससे कि अच्छे से फूल जाएगा। और जैसे ही आपका kulcha तैयार हो जाएगा, इसे किसी किचन टॉवल में या फिर एक सूती कपड़े में फोल्ड कर कर रख दें। ऐसा करने से हमारे कुलचे सॉफ्ट बने रहेंगे। इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए सारे कुलचे बना लेंगे। यहाँ पे हमने दो कप आटे से सात कुलचे बनाए हैं। तो आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट और फूले फूले कुलचे बनकर तैयार हुए हैं। इन्हें कपड़े में फोल्ड कर कर साइड में रख दें और जब हम कुलचे को सर्व करेंगे उस टाइम पे इन्हें फिर से सेक लेंगे। चलिए अब मटर बना लेते हैं।
इसमें डालेंगे टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, अदरक, धनिया, बहुत सारे मसाले, तैयार किया हुआ पानी, तभी हमारी ये matar chaat एकदम तीखी और चटपटी बनेगी। तो मैंने यहाँ पे दो प्याज, तीन टमाटर को बारीक चॉप कर लिया है, साथ में हरी मिर्च, अदरक और धनिए को भी चॉप कर लिया है। मटर अच्छे से बॉईल होकर एकदम सॉफ्ट और मशी हो गए हैं। इन्हें एक मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे। बिल्कुल स्ट्रीट वाले जैसे बनाते हैं वैसे ही बनाएंगे। डालेंगे प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लच्छे वाले अदरक, हींग, कुछ मसाले जैसे कि नमक, काला नमक, भुना हुआ धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला। फिर इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच इमली और धनिए वाला पानी जो हमने अभी बनाकर तैयार किया था। डालेंगे आधा नींबू का रस। आप यहाँ पे मसाले, नींबू का रस, पानी की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। लास्ट में डालेंगे हरा धनिया और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारा तीखा चटपटा मटर बनकर तैयार है। देखते ही मुंह में पानी आ गया। चलिए अब फटाफट से कुलचे बना लेते हैं। तवे को अच्छे से गर्म कर लेंगे। इस पर डालेंगे थोड़ा सा घी, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, हरा धनिया और अब इस पे कुलचा डालकर सेक लेंगे। इसे दोनों साइड से अच्छे से सेकना है। आप देख सकते हैं एकदम फूला फूला कुलचा बनकर तैयार है, एकदम सॉफ्ट और बहुत ही अच्छा। इसे सर्व करेंगे चटपटे मटर, लच्छा प्याज और मसाले वाली मिर्ची के साथ। तो देखा आपने ये Street style matar kulcha कितनी आसानी से आप घर पे बना सकते हैं। मैं तो चली इसे खाने। तब तक आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।